नमस्कार, स्वागत है आप सभी का कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार के आज के प्रश्नोत्तर के सेशन में, जिसका आप सभी को बेसब्री से इंतजार रहता है।
श्री राम,
जैसे कि हमने कृष्णा कमिंग की बैचेस को कई भागों में विभक्त किया है और उसमें से भी अहिल्या बैच के कुछ भागों में से आज दूसरे भाग का प्रश्नोत्तर का सेशन है। और इसी के साथ मैं आपका होस्ट परेश शिरढोणकर आशा करता हूं कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार के साथ आपकी गर्भावस्था की यात्रा बहुत अच्छे से चल रही होगी। आज मेरे साथ इस सेशन में आपके असंख्य प्रश्नों का उत्तर देने के लिए उपस्थित है प्रोफेसर विपिन जोशी सर, जो कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार के प्रणेता भी है।
श्री राम।
सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार
आज के सेशन में आपने इतने व्यस्त समय में से समय में से आज समय निकाला और यूजर्स के प्रश्नों के उत्तर देने के लिए उपस्थित हुए, इसके लिए धन्यवाद। सेशन की शुरुआत में मैं आप सबका परिचय करवाना चाहूंगा प्रोफेसर विपिन जोशी सर से। वैसे तो सर आप किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं, पर फिर भी हमारे आज के सेशन में जुड़े हुए कृष्णा कमिंग परिवार के इन सदस्यों को मैं बताना चाहूंगा कि professor Vipin Joshi sir Krishna coming के फाउंडर होने के साथ साथ भारत के रेनाउंड प्रोफेसर भी है। साथ ही आपने इंडिया के टफेस्ट एग्जाम आईआईटी में पांच जोन टॉपर्स के साथ ही आईआईटी जी में ऑल इंडिया टॉपर देकर एक राष्ट्रीय रिकॉर्ड कायम किया है। प्योर साइंस हो या अध्यात्म, फिजिक्स के टफ कंसेप्ट हो या शास्त्रों पर आधिपत्य, हर फील्ड में विपिन सर ने आज भारत ही नहीं अपितु भारत के बाहर भी अपना लोहा मनवा चुके हैं। अत्यंत धार्मिक शुक्ल यजुर्वेदी ब्राह्मणों की कण्व शाखा में जन्मे प्रोफेसर विपिन जोशी सर ने प्राचीन गर्भ संस्कार विज्ञान को मॉडर्न साइंस की दृष्टि से देखा, परखा और हजारों लोगों पर प्रत्यक्ष प्रयोग करने के पश्चात कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार ऐप की स्थापना की। दिन में आईआईटी के लिए स्टूडेंट को पढ़ाना और रात में शास्त्रों पर अध्ययन, यही पिछले कई वर्षों से आपकी दिनचर्या रही है। तो यह था प्रोफेसर विपिन जोशी सर का परिचय। तो चलिए अब बिना देरी किए आ, सर आपकी आज्ञा से प्रश्नों का उत्तर का सेशन चालू कर लें।
श्री
धन्यवाद। तो सर आज हमारे पास काफी प्रश्न आए हैं और पहला प्रश्न है शिखा आशीष शुक्ला जी का। इनका नौवां महीना है और यह नोएडा उत्तर प्रदेश से है। आ, इनका प्रश्न सर वीडियो फॉर्म में है। Please video on.
नमस्कार सर, अ, मेरा नाम शिखा आशीष शुक्ला है और मेरा नाइन्थ मंथ रनिंग है। तो मुझे बस ये जानना था, जैसे कि तीन संस्कार कृष्णा कमिंग द्वारा हो चुके हैं संपन्न बहुत अच्छे से, जो आगे के जो संस्कार हैं जैसे डिलीवरी के बाद अन्नप्राशन, मुंडन, तो ये कैसे होंगे, इसका आप मार्गदर्शन करें। और मेरे पतिदेव कृष्णा कमिंग से जुड़ना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आप रास्ता बताएं।
इतना ही पूछना था। जय श्री राम।
शिखा जी नमस्कार, अगर आप होंगी तो। पहले आपके पहले प्रश्न का उत्तर दे देता हूँ। आपका पहला प्रश्न था कि हिंदू धर्म के जो षोडश संस्कार हैं, उन संस्कारों में से आपका गर्भाधान, पुंसवन और सीमंतनयन, ये संस्कार यदि हमने कंसीव करने के पहले से किया होगा कृष्णा कमिंग ज्वाइन, तो आपका गर्भाधान संस्कार ये हो चुका होगा। अदरवाइज गर्भाधान, पुंसवन और सीमंतनयन ये तीन संस्कार हो जाते हैं गर्भावस्था के दौरान, और उसके बाद में कर्णवेधन और वो सब बचे हुए संस्कार अपने जो होते रहते हैं, नामकरण संस्कार या अन्यथा संस्कार, वो सब है।
जी।
तो वो संस्कार भारतीय पद्धति के अनुसार अगर आपने अभी तक वैदिक पद्धति से ये संस्कार किए हैं जो अब तक के थे, तो आगे भी वो संस्कार करने की स्वाभाविक इच्छा उस शिशु के ऊपर होती है कि नामकरण हो, है ना, उसको कर्णवेधन हो या अन्य अन्य जो होते हैं सब यज्ञोपवीत आगे जो बहुत सारे संस्कार, तो उन उस दृष्टि से अभी तो कृष्णा कमिंग में जो संस्कार है वो यही तीन है, लेकिन उसके आगे अभी नामकरण और कर्णवेधन, अन्नप्राशन, सॉरी नामकरण और अन्नप्राशन संस्कार ये अगले महीने से प्रारंभ हो जाएगा। तो I hope कि जब तक आपकी प्रेगनेंसी जब आप डिलीवर होंगी तब तक वो दोनों ही चीज़ें हो जाएंगी, अन्नप्राशन और नामकरण ये हो जाएगा। मैं बाकी सभी लोगों के लिए भी कह रहा हूँ, नामकरण संस्कार जब शिशु का जन्म होता है उसके बारहवें दिन करना श्रेष्ठ होता है, है ना, क्योंकि हमारे शास्त्रों में हमको भगवान राम जी के बारे में यही उदाहरण मिलता है। तो इसीलिए बारहवें दिन जब भी आपका, मेरे ख्याल से ये लास्ट सेमेस्टर की बैच
जी जी।
ट्राइमेस्टर की, तो आप सभी मूलतः या तो वर्ज पे हैं अपनी डिलीवरी के, या आप उन दिनों में आ चुके हैं जहां आपको वो गुड न्यूज़ मिलने वाली है।
लास्ट
तो उस दृष्टि से याद रखना चाहिए कि जब भी शिशु का जन्म हो उसके बारहवें दिन उसका नामकरण करना ये सबसे श्रेष्ठ होता है। तो कोशिश करिएगा आप लोग भी कि बारहवें दिन करें। कर्णवेधन, हम सबके कान छिदे हुए हैं, है ना, <laughs> हमें उसके अंदर अब बाली भी पहनना चाहिए ब्राह्मणों ने। हम भगवान से प्रार्थना करते हैं रोज कि हम जिस पथ पर आगे बढ़ रहे हैं भगवान हमें उसे और पथ, उस पथ पर हमें और आगे बढ़ाए। जैसे हमको ब्रह्म मुहूर्त में उठने का नियम है ब्राह्मणों को, तो जब भी सूर्योदय का संक्रमण सुबह होता है, मतलब वो ज़्यादा उस, हम उसमें टेक्निकलिटी में नहीं जा रहे, लेकिन एक चार साढ़े चार बजे का समय, तो ब्रह्म मुहूर्त में उठ के पूजा करनी चाहिए, वो सब है नियम। तो हम भगवान से यही प्रार्थना करते हैं कि भगवान धीरे धीरे हमको अब उस पथ पर अग्रसर करे ज़्यादा से ज़्यादा। तो आपने जो बताया कि ये संस्कार कैसे होंगे, तो अच्छी खबर शायद ये है कि नामकरण और अन्नप्राशन ये दोनों संस्कार अब कृष्णा कमिंग प्रारंभ करने जा रहा है, क्योंकि जैसा आपका प्रश्न है वैसा हमको सैकड़ों लोग प्रश्न करते हैं ये वाला, आप शेड्यूल से जानते हैं।
जी।
दूसरा आपका प्रश्न था कि आपके पति कृष्णा कमिंग से जुड़ना चाहते हैं, तो उनका उसका तरीका ये है कि आप अब क्योंकि हमारा मतलब जो, जो भी रिक्रूटमेंट प्रोसेस रहती होगी इन ऑफिस वालों की, तो आप एक काम ये कर सकती हैं, क्योंकि वो लिंक्डइन पे प्रोफाइल लिंक्डइन पे डालते हैं रिक्वायरमेंट या कुछ ऐसी कोई चीज़ रहती है, तो आपके पति का आप पूरा जो बायोडाटा है, सीवी जो भी होगा, वो आप व्हाट्सएप कर दीजिए, जो भी शायद मयूरी का ही नंबर होगा, है ना, तो उसको व्हाट्सएप कर दीजिए और कह वहाँ पे आप उसको मैसेज में कह दीजिएगा कि आप नीचे एचआर को दे दें, तो जो ग्रुप एचआर है पूरे वो उसको उनको इनवाइट करेंगे स्काइप के ऊपर इंटरव्यू के लिए या ऐसी कोई प्रोसेस है।
मयूरी। जी। जी।
धन्यवाद सर। और अगला प्रश्न है सर दुर्गा राठौर जी का, इनका छठवां महीना चल रहा है और ये नवी मुंबई से है। आ, इनका भी प्रश्न वीडियो फॉर्म में है। सर प्लीज वीडियो ऑन कर दीजिए।
नमस्कार सर, माझं नाव दुर्गा दीपक राठोड आहे. माझ्या प्रेग्नन्सीचा सातवा महिना चालू आहे. मी नवी मुंबई महाराष्ट्राची आहे. तर सर माझा क्वेश्चन हा आहे की तुम्ही बोललात की आठव्या आणि नवव्या महिन्यामध्ये देवाला स्पर्श करायचा नाही आणि देवाची पूजा पण करायची नाही प्रेग्नन्सीमध्ये, तर त्याचं कारण सांगा सर. आणि दुसरा क्वेश्चन हा आहे की मी शिवमहापुराण कथा ऐकते सर, तर ते पंडित श्री मिश्रा सिहोरवाले यांची ऐकते. तर त्यांनी सांगितलं की गर्भवती स्त्रिया नवव्या महिन्यापर्यंत देवाची म्हणजे महादेवाची कुठल्या देवाची पूजा करू शकते.
मैं हिंदी में एक बार बता देता हूँ, सभी हिंदी के लोग भी हैं तो। आ, नमस्कार सर, जैसे कि आपने बताया है कि आठवें और नौवें महीने में भगवान की पूजा नहीं करनी चाहिए या भगवान को स्पर्श भी नहीं करना चाहिए, तो वो क्यों नहीं करना चाहिए उसका कारण बताइए।
हम्म.
और दूसरी बात, मैंने शिव महापुराण की कथा में सुनती हूँ, पंडित मिश्रा जी सेहोर वाले, और उसमें उन्होंने बताया है कि गर्भवती स्त्रियां नवे महीने तक आ, महादेव की पूजा कर सकती है।
अ, दुर्गा, आपका जो प्रश्न है वो मराठी में है, पण मला वाटतं हे अ, राहिलेले उ- म्हणजे उरलेले सगळे लोकांसाठी सोयस्कर असणार जर कधी मी या प्रश्नाचं उत्तर हिंदीत देणार, कारण की ते सगळ्यांना समजून येणार. अ, दुर्गा जी का प्रश्न ये है कि क्यों हम पूजा आठवें नौवें महीने में कर्मकांड नहीं करते गर्भावस्था का। तो दुर्गा जी, उसका मूल कारण ये है कि इसके लिए हमको जो है वो चरक सुश्रुत को पढ़ना पड़ता है। उन लोगों ने अपने ग्रंथों में लिखा हुआ है, सुश्रुत संहिता में भी, कि आठवां और नौवें महीने में म- महिला का सातवें महीने के बाद स्राव शुरू हो जाता है। इसलिए आप कभी नोटिस करिएगा की जे आपल्यामध्ये ते काय म्हणतात त्याला डोहाळ जेवण असतात, ते डोहाळ जेवण सातव्या महीने उरकून घेतात ते लोक, वो सातवें महीने में हो जाता है कि जो आपके घर पे वो आप हिंदी में शायद गोद भराई बोलते होंगे कुछ लोग, कि जो सातवें महीने में गर्भवती स्त्री होती है उसको सजाया जाता है, आस पड़ोस की महिलाओं को बुलाया जाता है, है ना, और उसको उसके पसंद के पांच व्यंजन बनाए जाते हैं, वो सब चीज़ें जो है सातवें महीने में हो जाती है।
हम्म, हो,
आठवें और नौवें महीने में हमारे स्राव शुरू, उसके बाद में स्राव शुरू हो जाता है, ऐसा संहिता कहती है। तो जब महिलाओं को स्राव शुरू हो उस स्थिति में भगवान के चिरपावन अ, विग्रह को छूने का इच्छा ही स्वयं हमारी भी नहीं होना चाहिए ना। उदाहरण के तौर पे अगर मैंने स्नान नहीं किया है तो क्या मैं भगवान के विग्रह को छू, मैं खुद भी छूऊंगा क्या, है ना?
इच्छा ही नहीं होगी,
हमको खुद को ऐसा लगेगा कि we are violating the protocol, हम उस प्रोटोकॉल का उल्लंघन कर रहे हैं। तो वैसे ही अपने को ध्यान रखना चाहिए कि भगवान इन सब चीज़ों से परे होते हैं। मैं बार-बार असंग जाने कितने सेशंस में ये चीज़ बोल चुका हूँ कि भगवान को कोई सूतक नहीं होता। आपके भगवान न करे, हर एक के घर में मृत्यु कभी ना कभी होनी है। मृत्यु होती तो हम कहते हैं भगवान को सूतक लग गया, भगवान को सूतक लग ही नहीं सकता। भगवान तो शुद्ध चित्त, वो तो नित्य मुक्त है, उनको क्या सूतक।
तो हमको ये सोचना रहता है कि क्या उस परिस्थिति में जब हमें आंतरिक स्राव हो रहा है, the internal you know discharge is there according to the Samhita, क्या हमको भगवान के किसी ऐसी पूजा पाठ में हिस्सा लेना चाहिए क्या? आपको शायद स्मरण होगा, हम संकेत देंगे, तीन चार साल पहले सब सबरीमाला का केरल का प्रकरण हुआ था, है ना।
जी।
भगवान अय्यप्पा भगवान ब्रह्मचारी थे, उस ब्रह्मचारी भगवान के मंदिर में महिलाओं का प्रवेश किसी एक पर्टिकुलर एज के इसमें वर्जित था। तो उसका कारण क्या था? उसका कारण यही था कि वो अतः उसमें कौन जाएगा फिर ये कह नहीं सकते, है ना।
हम्म।
आप समझ रहे हैं, हम संकेत देंगे कि जब आप महिलाओं को जाने की किसी एक ब्रह्मचारी मंदिर में अगर वो देंगे तो हम ये कह नहीं सकते कि कौन सी महिला किस परिस्थिति में जा रही है, उसका कोई टेस्ट लगा के हम अंदर नहीं भेज सकते। तो वैसी परिस्थिति में बस कहा गया है कि आठवें और नौवें महीने में हमें कर्मकांड से बचना चाहिए। और हम फिर बार बार ये कहते हैं कि यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, और मनुस्मृति भी इस चीज़ को कहती है कि नास्ति भार्या समतीर्थ, पत्नी के समान तीर्थ नहीं, ये स्वयं भगवान मनु कह के गए हैं। तो इसीलिए हमको ये चीज़ समझना चाहिए कि नारी की ही गोद में गोद में जो है वो नव सृष्टि का सृजन होता है, चाहे पुरुष हो चाहे स्त्री हो, अगले युग का सृजन नारी की ही गोद में होना, उसी के पेट में होना है। तो उसके ऊपर ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है जो पति के ऊपर भी नहीं है कि उस समय कर्मकांड करते समय दो महीने तक अपने को बचना है, नाम स्मरण करना है, जितना हो सके भगवान का श्रवण करो, नाम स्मरण करो, जो करना है करो, बस पवित्र वस्तुओं को अपने को, जैसे ग्रंथ हो गए उसको हाथ नहीं लगाना चाहिए, ये सब चीजें नहीं करना, तो उतना अपने को मान लेना चाहिए।
जी।
संहिता में लिखा है कि स्राव होता है। दूसरी प्रश्न आपका जो था कि आपने किन्हीं कथाकार की कथा में सुना हुआ है कि आठवें नौवें महीने में शिवलिंग का महादेव की पूजा कर सकते हैं।
महादेव की पूजा कर सकते हैं।
<laughs> तो वो ऐसा है कि अब इसमें हम संकेत रूप से कहेंगे, शास्त्रेति इति प्रमाणम, हमारे यहाँ गुरु, ग्रंथ और गोविंद, ये तीन चीजें हैं। हिंदू संस्कृति को अगर तीन शब्दों में समेटना हो तो गुरु, ग्रंथ और गोविंद। तो गुरु वो है जो ग्रंथ की सहायता से गोविंद तक ले जाता है। ग्रंथ में क्या लिखा है ये आम मनुष्यों को समझने में उतना आसानी नहीं रहेगी, तो उस ग्रंथ के गूढ़ गूढ़ विषय को समझकर, वेदोपनिषद, गीता, भगवत गीता या अन्यान्य पुराणों को समझकर, to put it in a very easy way to the people so that they can assimilate it in their own lives, वो अपने जीवन में उसको उतार सकें, वो करने वाला गुरु है, है ना। तो इसीलिए हम बार बार लोगों से हम सिर्फ संकेत करेंगे कि हम हमें नहीं पता वो कौन व्यक्ति और वो व्यक्तियों के ऊपर हमारा कोई लेना देना भी नहीं है। हमारा सिर्फ ये कहना है कि फिर गुरु की परिभाषा जो शास्त्र बताते हैं वो ये है कि जो शास्त्रों का अर्थ कर कर समाज को प्रबोधन करे, समाज को दिशा दे।
जी। वाह।
तो हम तो हम तो और जो शास्त्र के अन्यथा चले वो गुरु नहीं हो सकता ना फिर। उसकी भी शास्त्र, उसमें भी शास्त्र में लिखा हुआ है, आपको आश्चर्य होगा। तस्मात् शास्त्र, हम स्पष्ट, इसमें स्पष्ट व्यवस्था दी हुई है कि तस्मात् शास्त्र वर्धन्ते कार्य अकार्य व्यवस्थितो। ज्ञात्वा शास्त्र, एक बार शास्त्र ज्ञात हो जाए,
जी।
है ना, ज्ञात्वा शास्त्र विधानोक्तम, शास्त्र स्पष्ट उच्चार कर देते हैं कि एक बार विधानोक्त शास्त्र पता पड़ जाए, किसी जगह लिखा मिल जाए शास्त्र में, तो फिर उसके बाद में स्पष्ट लिखा है कि कर्म कर्तारु में हसी, उसके बाद सिर्फ कर्म करना शेष रहता है। तो शास्त्र ये सर्वोच्च है, शास्त्र से बढ़कर कोई सीहोर नहीं, कोई भोपाल नहीं, कोई इंदौर नहीं। मैं हमेशा पिछले सारे सत्रों में कह चुका हूं कि जिस दिन मेरा कोई वचन शास्त्रों के अतिरिक्त हो या शास्त्रों के विरोध में हो या शास्त्रों के अन्यथा हो, उस दिन आप मेरी बात बिल्कुल मत मानिएगा। तो हम सिर्फ ये शास्त्रीय व्यवस्था ये है कि जिस समय शास्त्र में लिखी हुई किसी चीज के बारे में क्लियर न कहा गया हो, कंफ्यूजन हो, उस समय गुरु की बात को माना जाता है। आप समझ रहे हैं क्या मैं क्या कह रहा हूं?
जी।
लेकिन अगर शास्त्र का कथन निश्चित है, स्पष्ट लिखा हुआ है कि आठवें और नौवें महीने में स्त्रियों को नहीं करना, तो हम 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 वेट करेंगे, हम इंतजार करेंगे कि हमें ये पता पड़े कि महाशिवरा महाशिव में ऐसा शास्त्रोक्त वचन कहाँ लिखा है। अगर शास्त्रोक्त वचन लिखा होगा तो हम परिवर्तन खुद में लाएंगे। और अगर आपने जो भी जिनसे भी सुना है, अगर उन्होंने शास्त्रों का उद्धरण दिया है कि किस जगह पे संस्कृत देव भाषा में शास्त्रकारों ने ये लिखा है, वो हमें आप बताइएगा, हमें खुशी होगी जान के, पर हम जानते हैं कि ऐसा नहीं लिखा है। <laughs> श्री राम जय राम जय जय राम। हे बघा, कथाकारांना आपण काही म्हणू नाही शकत आता। कथाकार अब संत बन चुके हैं भारतीय समाज में। अभी दो साल पहले भारत के एक मूर्धन्य कथाकार ने, हम नाम नहीं लेंगे, संकेत देंगे, आप यूट्यूब पे जाके देख लीजिएगा, उन्होंने कहा कि मैं चिता की अग्नि से भी विवाह संस्कार लगा सकता हूं। उन्होंने श्री कृष्ण भगवान के बारे में कहा कि ये अत्यंत असफल व्यक्ति था जिंदगी में। बलराम जो थे वो मदिरा पी के पड़े रहते थे। आप यूट्यूब पे देख लीजिए, और वो बहुत प्रसिद्ध हैं, जिनका आप नाम ले रही हैं उनसे दस गुना अधिक प्रसिद्ध रहे हैं। तो शंकराचार्य पीठ को और अन्य अन्य बड़े संतों को उसका खंडन करना पड़ा कि शास्त्र विरुद्ध नहीं जाना चाहिए। कभी भी एक बात याद रखना चाहिए, मैं जितना भी ज्ञानी, मैं if I if I am a good cricketer से for example, I can never be bigger than the game itself. मैं अगर अच्छा क्रिकेटर हूं तो मैं खेल से बड़ा नहीं हो सकता। If I am a good physics teacher, अगर मैं फिजिक्स अच्छा पढ़ाता हूं तो मैं फिजिक्स से ऊपर या साइंस से ऊपर नहीं हो सकता। उसी तरीके से मैं कथा अच्छी बोलता हूं, वो भगवान ने मेरे गले में मुझे बोलने की क्षमता दी है, पर हजारों लाखों सालों की भारतीय शास्त्रीय परंपरा से ऊपर मैं कैसे हो सकता हूँ?
जी।
तो अगर उनकी कोई शास्त्रीय परंपरा से उन्होंने कुछ कहा है तो वो संस्कृत का उस वांग्मय का कोई अगर श्लोक हो तो मुझे इसमें कोई संदेह, मुझे इसमें कोई वो नहीं, ग्लानि नहीं होगी कि मैं अपने विचार बदलूंगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने बहुत मतलब बहुत ही अच्छे से बताया। इसमें से मैं गुरु ग्रंथ और गोविंद, ये शायद बात जो है
म्हणजे स्पष्ट लिखा हुआ है शास्त्रों में कि तस्मात् शास्त्र वर्धन्ते कार्य कारणो व्यवस्थितो, स्पष्ट लिखा है, एक ही चीज के ऊपर फैसला करना चाहिए।
वो संबंध बहुत अच्छा लगा सर, धन्यवाद सर। अ, अगला प्रश्न है सर अमृता महापात्रा जी का।
हमसे एक बार किसी ने पूछा, क्षमा करिएगा, हमसे एक बार किसी ने पूछा इसी के बारे में, इन लोग मिलने भी आते रहते हैं, तो किसी ने मिल के पूछा हमें ये, क्या आपने ऐसा कहा था सेशन में, हमारे गुरु ऐसा कहते हैं और हम तो बोलते हैं कि ध्यान मूलम गुरुर् मूर्ति, पूजा मूलम गुरुर् पदम, मंत्र मूलम गुरुर् वाक्यम, मोक्ष मूलम गुरु कृपा।
गुरु क्यम मोक्षमूलम गुरु
तो हमने तो सुना है ऐसा कि मंत्र मूलम गुरुर् वाक्यम, गुरु का वाक्य ही मंत्र का मूल है।
जी।
तो हमने उनसे कहा कि उन्हीं शास्त्रों ने जिन्होंने ये लिखा है, उन्होंने लिखा है कि फिर पहले ये तय करो कि गुरु की परिभाषा क्या है।
<laughs> जी।
उस गुरु का वाक्य मंत्र का मूल है, उस गुरु की कृपा मोक्ष का मूल है, है ना? तर गुरु काय पहिले हे समजलं पाहिजे, मला असं वाटतंय।
अ, अगला प्रश्न है अमृता महापात्रा जी का, नवा महीना है ओडिशा झारसुगुड़ा। इनका भी प्रश्न वीडियो फॉर्म में ही है।
पहले तो विपिन जोशी सर और कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार के सारे मेंबर्स को मेरी तरफ से प्रणाम एंड थैंक यू। मेरा नाम अमृता महापात्र है, मैं झारसुगुड़ा उड़ीसा से हूँ और मैं नाइन मंथ की प्रेग्नेंट हूँ और मैं पिछले एक महीने से इस गर्भ संस्कार से जुड़ी हुई हूँ। मेरा क्वेश्चन ये है कि क्या हम इस गर्भ संस्कार के माध्यम से हमारे जो हेरिडेटरी या आनुवंशिक रोग होते हैं जो पेरेंट्स को पेरेंट्स से बच्चों को गिफ्ट में मिल जाते हैं, जैसे कि उन लोगों का कुछ प्रॉब्लम हुआ तो बच्चों को भी वो हो जाता है, वो हम क्या इस गर्भ संस्कार के माध्यम से हम हमारे आने वाले बच्चों को इन सारे रोगों से बचा सकते हैं? फॉर एग्जांपल जैसे कि डायबिटीज़ हो गया, मेंटल डिसऑर्डर हो गया, स्टेमरिंग का प्रॉब्लम हो गया और सिकल सेल्स हो गया, ये सारे बहुत ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं जो कि पेरेंट्स से बच्चों को मिल जाते हैं। क्या हम इस सारे डिजीजेस से गर्भ संस्कार के माध्यम से हम इसको ठीक कर सकते हैं क्या? धन्यवाद।
क्या गर्भ संस्कार के माध्यम से हम अनुवांशिक डिसीजेस का इलाज कर सकते हैं?
हम्म,
अगर किसी पेरेंट को स्टेमरिंग की प्रॉब्लम है तो बच्चे में वो प्रॉब्लम न हो, इसके लिए गर्भ संस्कार के दौरान कुछ कर सकते हैं क्या?
हम्म। नमस्कार अमृता जी, पहले तो ये समझ लीजिए कि कोई भी जैसे हम जो इस संसार में अच्छा भी सुख भोगते हैं या दुख भोगते हैं, कष्ट भोगते हैं या आनंद भोगते हैं, ये सब हमारे पूर्व जन्मों के कर्मों के आधार पर होता है, है ना? कर्म फल सिद्धांत आधारित हिंदू जन्म है, हिंदू धर्म है। तो जो आपका शिशु जन्म अब आपके उदर में आ चुका है, वो अपना कर्म फल लेकर आ चुका है। एक जो हम गर्भ संस्कार कर रहे हैं इस चीज से, लेकिन कर्म फल सिद्धांत के ऊपर भी एक चीज है, है ना? जैसे उदाहरण के तौर पर आ, मान लीजिए प्रधानमंत्री पीएमओ में, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में, मैं आपके प्रश्न को थोड़ा सा डिटेल में समझाना चाहूंगा ताकि सभी लोग इससे लाभान्वित हो सकें। मान लीजिए कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस का नियम है कि वहां पर बिना आई कार्ड के या क्या ऐसी कुछ एक पर्टिकुलर प्रोसेस के किसी को अनुमति अंदर नहीं आने की, मोदी जी से कोई नहीं मिल सकता, मान लीजिए ऐसा कुछ है। अब मोदी जी टहल रहे हैं आंगन में सुबह, है ना, वो अपनी एक्सरसाइज और मोर वो जो आता है वो सब कर रहे हैं।
जी।
<laughs> अब बाहर से कोई इंसान दिखा जो उनके बहुत पुराना परिचित कोई है, है ना, तीस चालीस साल पहले गुजरात में था वो सब, उन्होंने देख के मोदी जी ने हाथ किया और मोदी जी ने कहा आ जाओ जल्दी आओ, और खुद ही गए गेट तक और वो दरबान से बोला गेट खोलो। अब दरबान ये नहीं कह पाते हैं उस समय कि साहब ऐसा मत करिए, क्योंकि ये मोदी जी का स्पेशल वो हो गया, राइट हो गया, वीटो पावर हो गया, है कि नहीं, वीटो पावर हो गया ये।
जी। स्पेशल। जी। जी।
यूनाइटेड नेशन में वीटो पावर होता है, आपको पता होगा। तो तो याद रखिए, कर्मफल सिद्धांत हिंदू धर्म में है कि आपको भुगतना तो पड़ेगा जो आपके पूर्व जन्मों के कर्म है, एक, लेकिन भगवान का वीटो पावर रहता है कि उसमें भी भगवान की इच्छा सर्वोपरि है, है कि नहीं।
जी।
हम इस गर्भ संस्कार विधा से जो चीजें कर रहे हैं उस चीज पे ध्यान दीजिए, हम क्या कर रहे हैं हम समझें पहले। हम उस गर्भ संस्कार विधा से हम वैदिक मंत्रों का श्रवण कर रहे हैं, हम उससे भाग्य का वर्धन कर रहे हैं, हम उससे आरोग्य के वर्धन के लिए प्रयत्न कर रहे हैं, हम उससे जो है वो मन को शांत रखने के लिए कर रहे हैं। और सबसे ऊंची चीज जिससे ऊपर इस संसार में कुछ नहीं है वो है कि इस संसार में हम भगवान की, हम भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं। प्रार्थना से ऊपर तो कुछ भी नहीं है।
जी। कुछ भी नहीं।
जब आप ये सब चीजें करते हैं तो कर्म फल, कर्म का फल तो मिलता है, लेकिन वो बहुत विरल हो जाता है अगर वो दुख में है तो, और बहुत प्रबल हो जाता है अगर वो सुख में है तो, है ना। जैसे उदाहरण के तौर पे अगर आनुवांशिकी से किसी को सिकल सेल एनीमिया ट्रांसफर हो रहा है तो उसकी जो इंटेंसिटी रहती है वो बहुत कम हो जाएगी। जैसे उदाहरण के तौर पे कोई थैलेसीमिया माइनर है मदर, तो और पिता अगर नॉर्मल है मान लीजिए, तो 25% चांसेस होते हैं कि बच्चे में थैलेसीमिया आए, है ना।
जी।
लेकिन फिर वो थैलेसीमिया माइनर ही होगा। तो हमारा ऐसा कहना है कि वो जो जो आपको कष्ट है वो इन सारे चीजों से वो बहुत विरल हो जाते हैं। वो जो आपको होगा उससे बहुत अच्छा संस्करण अब आपका शिशु होगा, हम ये समझा रहे हैं। और अगर अच्छा होगा पूर्व जन्म के उसके कर्म जिस जिसके साथ वो अवतरित हुआ है आपके पेट में, तो वो बहुत ही सुंदर, बहुत प्रबल होके बाहर आएगा। एक दूसरा आपका कहना है कि क्या स्टेमरिंग आपने मूलतः वो करा है कि हकलाने का क्या कोई ऐसी कोई चीज है जो की जा सकती है जिससे ये तो वो बच्चे के लिए क्या आपका, अगर आप या आपके परिवार में कोई हकलाता है तो वो दूर हो सकता है, भारत में वैदिक मंत्र में ये हम अब वो थोड़ा सा मार्कंडेय पुराण में इसके लिए बाकायदा एक मंत्र है, अपने को उसका रोज मंत्र का उच्चार करना चाहिए एक सौ आठ बार।
स्टेमरिंग।
एक सरस्वती मंत्र है, दो बड़ा छोटा सा, और तीसरा जो है वो सर्वश्रेष्ठ जिसे मैं कहूंगा मार्कंडेय पुराण का शास्त्रोक्त विधि है, और दूसरा जो है वो है ओम का उच्चारण। अब मैं कल आपको ये मंत्र आपके इस पे भेज देता हूं, ठीक है, तीनों चीजें भेज दूंगा। लेकिन मेरा मानना है आप बच्चे को तो भूल जाइए, आप हकलाने वाले इंसान का हकलाना दूर हो सकता है, जो बड़े हो चुके हैं उनका भी। आप एक चित्रपट सृष्टि में एक मतलब आपके फिल्म जगत में एक कलाकार हैं ऋतिक रोशन, आप उनका कभी पढ़िएगा कि उनके साथ बचपन में क्या था, और अब देखिए आप। So this is speech therapy. ओम का उच्चारण ये अलग तरीके से किया जाता है। आप जब ओम को उच्चारित करते हैं एक पर्टिकुलर तरीके से और उसका लगातार प्रैक्टिस करवाइए बच्चे को या आपको, जो करेगा उसका हंड्रेड परसेंट हकलाना दूर हो सकता है। Speech therapy it's verified now, तो स्पीच थेरेपी से इसको मानते हैं ओम की तरह। तो मार्कंडेय पुराण से हो सकता है, उसमें हम एक मंत्र आपको कल व्हाट्सएप करवा देना इनको।
जी, लिख लिया मैंने। धन्यवाद सर। और
तो बच्चे को तो बाद में हकलाना दूर करवाओ, पहले खुद का करवा लो अगर <laughs> ऐसा है तो। श्री राम जय राम जय। और दूसरी बात, ऐसा ये इतने भय में मत चलिए। अष्टावक्र जो थे कृष्ण भगवान के मित्र, वो आठ जगह से वक्र थे, पर शास्त्रों में तो कहीं नहीं लिखा कि उनके पिता भी अष्टावक्र थे।
हो। जी।
कुठे लिहिलं असं?
नहीं।
नाही का? तो असा विचार करणं, शकुनी जो है वो लंगड़े थे, शास्त्रों में तो कहीं नहीं आता कि उनके पिताजी भी लंगड़े थे।
हाँ।
लेकिन जेनेटिकली जो डिसीज ट्रांसफर होती है, अब नई शोध के अनुसार स्टेमरिंग भी उनमें से एक है, पर ये कोई बहुत बड़ी चीज नहीं, आराम से दूर हो सकती है। अगर stammering, what if you have mentioned stammering particularly in specific, it's cake walk, it's peanuts. अब आप ओम के उच्चारण से तो फॉरेन यूनिवर्सिटीज प्रूव कर चुकी है, तो वो उसका एक विशिष्ट पद्धति होती है।
वाह,
अगर होगा तो थोड़ा सा आपको इंतजार करना पड़ेगा, सोमवार तक का मैं आपको एक वीडियो भेज दूंगा ओम के उच्चारण का। उस उच्चारण को देख के आप खुद भी प्रैक्टिस करिए उसकी, अगर आप बच्चा है आप तो।
आ, धन्यवाद सर। अगला प्रश्न है सर पुणे महाराष्ट्र से प्राजक्ता बंडगर जी का। इनका आठवां महीना चल रहा है और इनका प्रश्न भी वीडियो फॉर्म में ही है।
नमस्ते, मेरा नाम प्राजक्ता बनगर है, मैं पुणे महाराष्ट्र से हूँ। मेरा अभी आठवां महीना चल रहा है। मेरा क्वेश्चन विपिन सर जी आपके लिए था कि जैसे कि आठवें और नौवें महीने में हम भगवान और भगवान की किसी भी चीज़ को हम हाथ नहीं लगा सकते, तो आफ्टर प्रेगनेंसी के बाद हमें कितने दिनों के बाद पूजा पाठ करना चाहिए या फिर भगवान को चीज़ों को छू सकते हैं। और मेरा दूस-, दूसरा क्वेश्चन ये था कि जैसे कि हम सातवें महीने तक होम हवन करते रहे, तो, अ, आफ्टर प्रेगनेंसी के बाद हमें कौन सा हवन करना चाहिए जिससे हमारे घर में सुख शांति और आरोग्य बने रहे।
प्राजक्ता, दस दिन तक की रिद्धि है, दस दिन तक अपने को नहीं करना चाहिए। दस दिन के बाद अपन स्वतंत्र होते हैं और उसमें बारह बारहवें दिन अपने को नामकरण करना ही है, अपनी बात हो ही गई है, तो दस दिन तक नहीं करना है। आपका ये और प्रश्न क्या था इनका?
पहला हाँ होता कि 10 दिन बाद, अच्छा, और जैसे जैसे अलग-अलग हवन करते हैं हम अभी इस दौरान, तो उसके बाद भी
हाँ हाँ, उसके बाद ये करना चाहिए, सबसे अच्छा है, और वो भी हम कर रहे हैं आपके इसमें तो आराम से हो जाएगा वो, आप चिंता मत करिए, वो हम करवाएंगे। वो वो कृष्णा कमिंग की तरफ से कॉम्प्लीमेंट्री हम स्टार्ट कर रहे हैं अगले महीने से। शिरडोनकर सर उसको जानते हैं कि हम वो जो अपन गोष्ट करते स्वस्ति वाचन से ग्यारह ब्राह्मण जो होंगे वो स्वस्ति वाचन करते हैं, है ना।
हो।
उससे क्या होता है कि अपने घर की जो निगेटिव एनर्जी रहती है वो भी दूर हो जाती है। अपना घर पे शिशु जब जन्म लेता है तो क्षमा, श्री राम जय राम जय जय राम। लेकिन जैसे आ, क्या होता है कि आता उदाहरण अगदी तसं तंतोतंत नाही आहे, पण समजायला सांगतोय कि अपन ने कोई मिष्ठान्न बनाया, खीर बनाया, गुलाब जामुन बनाया, और उस गुलाब जामुन को बना के ऐसा रात को रख दो एक कटु ऐसे खुले इसमें पात्र में, तो सुबह उठ के देखेंगे तो उस पर चींटियां, ऊपर मक्खियां, ये सब रहती है।
हम्म। ठीक है। जी।
तो श्रेष्ठ गुण आकर्षित बुरी शक्तियों को भी कर लेते हैं, ऐसा हम मानते हैं। तो वो जब श्रेष्ठ शिशु का जन्म होगा, गर्भ संस्कार विधा से वैदिक पद्धति से हो रहा है, तो इसीलिए उस घर के अंदर सब सर्वश्रेष्ठ होता है कि स्वस्ति वाचन होना चाहिए। तो अगर आपके घर के पास में भी अगर ब्राह्मण हो, वैदिक ब्राह्मणों को ही करना चाहिए, क्योंकि वैदिक ब्राह्मण जो है उनके वेदों के उच्चार की है ना, वो अलग बात हो जाएगी। आप जब हार्ट स्पेशलिस्ट, अभी आप प्रेगनेंसी में हैं तो आप किसी एमबीबीएस को तो दिखाने गई नहीं, आप Gynecologists को दिखाने गई। पर कितनी अजीब बात है कि जब हमको कुछ करना रहता है, अब उसका एक कारण ये भी, पुणे में तो है, पुणे में तो वैदिक ब्राह्मण है, तो वैदिक ब्राह्मण को बुलाकर कोशिश करना चाहिए कि स्वस्ति वाचन घर पे होता है पंद्रह दिन, पंद्रहवें दिन में। तो स्वस्ति वाचन बहुत छोटा सा प्रक्रिया है, लेकिन वो वैदिक वैदिक है। वो ब्राह्मण संवेद स्वरों में वैदिक स्वर जब बोलते हैं तो घरों के घर की सारी निगेटिविटी दूर हो जाती है, और वो बहुत अच्छा, बच्चों के सुनने के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। वो शिशु जब सुनता है ना तो उसको उसके कान पे वैदिक मंत्र पढ़ते हैं, तो वो स्वस्ति वाचन करना चाहिए।
वाह, धन्यवाद सर। प्राजक्ता जी,
ये हम करा, ये हम हम स्टार्ट कर रहे हैं अगले सप्ताह या जैसा दस दिन में स्टार्ट, दस पंद्रह दिन में स्टार्ट हो जाएगा। जो प्रेगनेंसी डिलीवरी में बदल जाएगी उनको।
जी।
अगर आप भी एक शांत मना, बुद्धिमान और संस्कारित शिशु को जन्म देना चाहती हैं तो बिना देरी किए अभी कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार ऐप डाउनलोड कीजिए, जहां आपको मिलेंगे इजी टू फॉलो वैदिक गर्भ संस्कार कोर्सेज, जिन्हें फॉलो करके हजारों pregnant ladies ने एक शांत, बुद्धिमान और संस्कारित शिशु को जन्म दिया। ऐप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।
जी सर, धन्यवाद सर। अ, अगला प्रश्न है सर, अ, पूजा रोहित यादव जी का, सातवां महीना है, हैदराबाद तेलंगाना से।
श्री राम।
इनका प्रश्न भी वीडियो फॉर्म में है सर।
नमस्ते आप सबको, मेरा नाम पूजा है, मेरा सेवन मंथ है प्रेगनेंसी का और मैं हैदराबाद से हूँ। मेरा ये दो बार मिसकैरेज हो चुका है, ये मेरी थर्ड प्रेगनेंसी है। जब भी मैं अल्ट्रासाउंड के लिए जाती हूँ डॉक्टर कुछ कुछ बता देता है, तो इस मंथ में गई तो डॉक्टर ने बोला बेबी का वेट कम है और मुझे एलएफटी का भी इशू है, मतलब कोलेस्टेटिक हेपेटाइटिस उसका भी इशू है जिसकी वजह से बॉडी में ईचिंग रहती है। तो मेरा ऑयली खाना और मीठा खाना सब मना है, मतलब मैं जिस दिन थोड़ा सा भी मीठा खा लेती हूँ तो मुझे बहुत ईचिंग होती है, तो वो सब चीज़ें मैं अवॉइड कर रही हूँ। और मेरा सर्विक्स कम था तो उसके लिए डॉक्टर ने सर्वाइकल स्टिचेस भी लगाए हैं। तो बस आ, ऐसा नहीं है मैं बहुत पॉजिटिव हूँ, लेकिन कभी-कभी बहुत ज़्यादा डर लगता है कि ऐसा लगता है अल्ट्रासाउंड में जाने से पहले कि पता नहीं इस बार डॉक्टर क्या कह देगी, इस बार क्या हो जाएगा। डॉक्टर ने ये भी बोला कि अगर S G P T range होती है एक, अगर वो हंड्रेड से ज़्यादा हुई तो थर्टी फोर वीक में सी सेक्शन भी करना पड़ सकता है। और मेरे हस्बैंड ट्यूसडे की फास्ट रखते हैं मेरे बेबी के लिए और तिरुपति भी होके आए। बस मुझे बस ये चाहिए विपिन सर, आप जैसे सबके लिए पॉजिटिव बोलते हैं, मेरे लिए भी थोड़ा पॉजिटिव बोल दें। और मुझे विश्वास है कि सब अच्छा होगा, लेकिन फिर भी कभी-कभी मतलब थोड़ा सा अ, अंदर से डर लगता है। एक तो दो मिसकैरेजेस हो गई है, थर्ड बेबी, तो बस ये लगता है कि अब बस सब अच्छे से हो जाए। Thank you.
अरे <laughs> पूजा जी, आपके पति तिरुपति भी होके आ गए और सब, she is in seventh month of pregnancy I guess, seventh month of pregnancy.
Yes sir, सातवां महीना।
Shri Ram. अब पूजा तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, हम संकेत करेंगे क्योंकि हमें कोई चीज़ हम स्पष्टतः बोल नहीं सकते, ठीक है, हम देख के समझ जाते हैं, ठीक है। तुम बिल्कुल भी चिंता <laughs> मत करो, तुम यूँ ही चिंता कर रही हो, ठीक है। तुम्हारे गर्भ से बहुत सुंदर शिशु जन्म ले रहा है, वो चिंता छोड़ दो अब तुम, ठीक है। लेगा वो, भगवान से हम प्रार्थना करेंगे कि सुंदर स्वस्थ गर्भ आपकी डिलीवरी हो, और हम तो देख पा रहे हैं कि अच्छा होगा, ठीक है। आप फालतू की चिंता छोड़ दो, आप सातवें महीने में हो, बेबी का अगर बाकी वाइटल्स ठीक चल रहे हैं तो वजन कम ज्यादा होना। अभी हमारे गर्भ संस्कार से आखिरी आखिरी में उनको पता पड़ा, एक बच्ची ने जन्म लिया, उस बच्चे का वजन कितना होगा आप सोचिए थोड़ी देर के लिए। आप कल्पना कर सकते हैं उस बच्ची का वजन था 800 ग्राम, 800 ग्राम।
800 ग्राम की बच्ची। और मैं आपको बच्ची, हमारे पास वो केस आया आखिरी आखिरी में, श्री राम जय बिल्कुल ही आखिरी में। अब जो भगवान की इच्छा थी, फिर उसके बाद में हमने आईसीयू में वो बच्ची रही कम से कम डेढ़ दो महीने। अब 800 ग्राम मतलब क्या रहता है, 600-800 ग्राम मतलब छह सातशे ग्राम म्हणजे काय है ना, सातशे सातशे आठशे ग्राम के।
जी, वो ना।
हम आप इन लोगों को कहिएगा कि, और बहुत जोर से जबर वो कहेगी उस बच्ची का अब हमको फोटो बताओ। हमने जन्म लेने के बाद उस बच्ची पे काम शुरू किया, जब आईसीयू में थी तब, फिर उसको निकाला जहां पे रखा तब भी हम चालू रखा उसको काम चालू। आज वो, ये विनोद भी जानता है ना, तो तेरे को पता है ना, सरबजीत सर के लिए है ना, तो 800 आपके बच्चे का वजन भगवान श्री राम जन्म जन्म मतलब तिरुपति भगवान ने 800 ग्राम से तो बढ़ा के बढ़ा ही दिया होगा सातवें महीने तक, वो तो पाँच छठे महीने में डिलीवरी हो गई थी उनकी। तो, तो संसार में अपने से जब भी खुश होना हो ना <laughs> तो जैसे थ्री इडियट्स में कहा गया है ना कि हम क्या फर्स्ट आए तो दुख, वो हम फेल हो क्या तो हमें नीचे है ना दुख नहीं होता, लेकिन अगर अपना दोस्त टॉप आ जाए तो दुख, दुख होता है।
हाँ, वो ज़्यादा होता है।
तो वैसे ही मुझे कभी-कभी लगता है कि मैं जब हॉस्पिटल जाता था, मेरे पिताजी कैंसर से पीड़ित थे, तो जब मैं उनको लेके हॉस्पिटल जाता था, कई बार हॉस्पिटल में देखता रहता था लोगों को, बहुत 7 साल मेरे ऐसे गए कि आप सोच ही नहीं सकते, मैं बस हाथ पे रख के पिताजी को घूमते रहता था पूरे समय हॉस्पिटल हॉस्पिटल। तो जब मैं हॉस्पिटल जाता था तो मैं देखता था कि छोटे-छोटे बच्चों को कैंसर, मेरे, मैं रो देता था। और फिर मुझे ऐसा लगता था कि मेरे पिताजी ने कम से कम जीवन के सारे कर्तव्य पूरे किए, सारे तीर्थाटन किए, सब कर लिया, मुझे देख लिया, हमारी गृहस्थी देख ली, हमारे दीदी की गृहस्थी देख ली, ठीक है। फिर हमारे दुख कम हो गया मजे के बाद। दूसरों का दुख देख के हमारा दुख कम होता है, नहीं?
जी।
तो मैं आपको जो बता रहा हूं वो इसीलिए बता रहा हूं कि यहाँ पे मैंने 800 ग्राम की लड़की को यहाँ से जन्म, ठीक है। फालतू में भगव-, हम भगवान को क्यों तकलीफ देते हो यार बार बार। जैसे अगर तुम, मैं तुमको अगर एक दिन में 10 बार कॉल लगाऊं तो तुम्हें कैसा लगेगा, ठीक है ना। तो तुम भगवान को दिन में 10 बार कॉल क्यों मार रही हो? भगवान कह रहे हैं सब ठीक है, यूं ही जबरदस्ती, तो उसका कोई इलाज नहीं। आप सब 7वां महीना आ चुका है, भगवान से प्रार्थना करो कि भगवान बस ऐसे ही नैया आगे करते करते बस, ठीक है। और फिर ये जैसे किताबों में जब छोटे थे तो तुम, तुम्हें याद है क्या अपन वो पहले एक वो अश, अपन का अश, अपन अशोक ठेवायचो किंवा ते गुलाबाचे पाने ठेवायचो ना, वो एक अशोक की पत्ती होती थी और एक गुलाब की पत्ती रहती थी, वो रखते थे कि ऐसा, अ, खून साठी की वो निशानी के लिए कि कहाँ है वो।
हो ते हो, हो। निशानी के लिए।
तो ऐसे किसी दिन जब बाद में याद करोगे ना एल्बम देखते हुए बच्चे के साथ में, जब बच्चा तो याद आएगा, बच्चा जब बड़ा होएगा कि मैं ऐसा विपिन सर से पूछती थी, और खुद ही हंसोगी फिर उस, उसको ध्यान में करके। तो ऐसा मत सोचो, सब अच्छा होगा। श्री राम, हम प्रार्थना करेंगे भगवान से।
धन्यवाद सर। अ, अगला प्रश्न है सर ब्यूटी कुमारी जी का।
आठवां महीना, गया बिहार। नमस्कार सर, मेरा नाम ब्यूटी कुमारी है, मैं गया बिहार से हूँ। मेरी प्रेगनेंसी का आठवां महीना चल रहा है। सर, मैं अपने घर में लड्डू गोपाल को राखी बांधती हूँ तथा मैं और मेरे हस्बैंड सुबह शाम उनकी पूजा करके भोग लगाते हैं और जहां भी जाती हूँ उनको अपने साथ लेके जाती हूँ ताकि उनको एक भी दिन भोग लगाना न छूटे, है ना।
वाह श्री राम, वाह वाह श्री राम, श्री श्री राम। हाँ ठीक बात है। भगवान की शास्त्र कहते हैं कि भगवान को अगर आपने न पूजा करी तो चलेगा, लेकिन भोग न लगाया अगर तो ब्रह्म हत्या का पाप है। अब वो छोड़िए अपन, <laughs> आगे बढ़ो।
<laughs> एक भी दिन भोग लगाना नहीं छूटे उनको।
श्री राम। भोग भोग लगाना, तुम ही निवेदित भोजन करही, हम हर एक को कह रहे हैं, एक छोटा सा नियम अपनी जिंदगी में कोई भी एक ले लो इस गर्भावस्था के दौरान, कोई भी छोटा सा नियम, कोई भी। जैसे एक हमारे यहाँ एक लड़की थी, लड़की मतलब यही हमारी शिष्य, मतलब हमारे आप लोगों के परिवार की, तो उसने नियम ले लिया गर्भावस्था के दौरान, वो मिलने आई थी अभी इंदौर में, हमसे रोज मिलने <laughs> लोग आते रहते हैं, तो बच्चे को लेके भी आते हैं कई लोग। तो, तो आप, मैं एक आप लोगों से हाथ जोड़ के कहता हूँ कि प्लीज़ ऐसा पूर्व सूचना दिए बगैर मत आया करिए, क्योंकि फिर आप है ना, और मतलब जहाँ है वहाँ सुखी रहे हम तो चाहते हैं। तो वो आई थी तो उसने हमको बताया कि हमने, आपने एक बार कहा था, हमें तो याद भी नहीं था, उसने कहा था कि आपने कहा था कि एक छोटा सा नियम ले लेना चाहिए, तो उसने नियम ये लिया था कि चाहे नाश्ता भी करना हो तो भी भगवान को निवेदन करके, मतलब पोहे बने घर में तो पहले भगवान को भोग लगाना उस पोहे का, फिर मैं खाऊंगी, ऐसा।
वाह।
तो अपन जिनमें क्या तीन बार खाना खाते हैं, नाश्ता और दो बार का खाना भगवान के सामने रखना चाहिए।
ओ।
ज्यादा शास्त्रोक्त इसमें मत पढ़ो, चित्रा वो सब चीजों में। हाँ, तो वो लड्डू गोपाल को लेके जाती हैं, तो फिर अब आठवें और नौवें महीने का विषय हो गया होगा।
हाँ, आगे उनका कहना है, हाँ, आगे यह है कि उनको, उनको हम दोनों अपने बच्चे की तरह मानते हैं।
हाँ। <laughs> हम्म, वाह श्री राम।
सर मेरा प्रश्न ये है, अब आगे उनका प्रश्न है, सर मेरा प्रश्न ये है कि जब मेरी डिलीवरी होगी तो कुछ टाइम के लिए तो मैं उनको भोग नहीं लगा पाऊंगी, क्योंकि मैं गया में रहती हूँ और मेरा ससुराल पटना में है और डिलीवरी के लिए मैं पटना जाऊंगी।
हाँ।
तो ऐसे समय में मुझे क्या करना चाहिए, कृपया समाधान करें।
हम्म।
साथ ही कृष्णा कमिंग की पूरी टीम का धन्यवाद, खासतौर पर आपका।
ब्यूटी जी, इसमें दो विषय हैं, आप अभी गया में हैं और आप पटना में जाएंगी। भगवान को अगर साथ में ले जाना संभव हो तो कई लोग भगवान को साथ में लेके जाते हैं। आप जानते हैं पुष्टि मार्गीय लोग बाकायदा पेटी में भगवान को लेके जाते हैं। इवन ट्रेन में भी अगर सफर में रहते हैं तो ट्रेन में भी पेटी खोल के भगवान की पूजा करके भोग लगा के उनको नहा <laughs> वो कर देते हैं। संभव हो तो करना चाहिए, और न संभव हो तो अपने को यही मानना चाहिए कि आपने श्री कृष्ण भगवान की जैसी सेवा करी है तो श्री कृष्ण भगवान वहां पर भी है, यहाँ पर भी है, है ना।
जी।
विग्रह में अंतर, ये भगवान में अंतर थोड़ी होता है। तो यहाँ पर भगवान का कोई दूसरा विग्रह होगा, वहां पर कोई दूसरा विग्रह होगा। तो जो विग्रह मिले, चाहे भगवान महाविष्णु का मिले, उस विग्रह की पूजा अपना ही, अपने ही लड्डू गोपाल समझ के करना चाहिए, ऐसा शास्त्र कहते हैं। शिव महापुराण में शिव जी से किसी ने पूछा, अब हमें शिव महापुराण पढ़े हुए काफी समय हो गया, अन्यथा हम आपको श्लोक उद्धृत कर देते। शिव महापुराण में किसी ने शिव जी से पूछा कि भगवान महा, आप भगवान आप बड़े हैं या भगवान महाविष्णु बड़े हैं?
जी।
तो आश, आप सुखद आश्चर्य होगा, भगवान महाशिव ने कहा कि जो मुझ में और महाविष्णु में अंतर करता है <laughs> वो न मुझे जानता है न महाशिव को जानता है।
वाह!
श्री राम जय राम जय जय राम। रामायण में गोस्वामी तुलसीदास जी लिखते हैं कि भगवान शिव ने कहा कि मेरा सबसे बड़ा भक्त कौन? तो शिव जी कहते हैं राम जी से कि सबसे बड़ा राम जी का भक्त कौन? तो राम जी कहते हैं कि बिनु छल विश्वनाथ पद नेहु, बिनु छल, बिना छल के विश्वनाथ के पद में जिसकी प्रीति है, मतलब भगवान शिव के पद में, राम भगत कर लक्षण एहु। बस यही एक राम जी के भक्त का लक्षण जानना, इसके अलावा दूसरा लक्षण मत जानना मेरे भक्त का।
वाह!
तो मेरा भक्त कौन है? राम जी कहते हैं जिसकी बिना छल विश्वनाथ के पद में नहीं हो। और भगवान विश्वनाथ से पूछा जाता है कि आप बड़े या भगवान महाविष्णु? बोले जो मुझ में और भगवान महाविष्णु में भेद जानता है वो न मुझे जानता है न उन्हें जानता है। तो इसीलिए हृदयेषु अर्जुन तिष्ठति वाले इसमें, या समोहम सर्वभूतेषु वाले इसमें, सर्वम खल्विंदम ब्रह्म, किसी भी शास्त्र का वचन देख लीजिए, आपके लड्डू गोपाल को आप जिसमें देखेंगी उसमें लड्डू गोपाल के दर्शन हो जाएंगे आपको। यही मान के उनकी वहां पे पूजा अर्चा करिए, जो वहां विग्रह उपलब्ध होगा उसकी पूजा अर्चा आपका ही लड्डू गोपाल मान के करिए। और यकीन मानिए जब डिलीवरी के बाद बच्चे को लेकर वापस घर आएंगी गया में, तो सबसे पहले आपको कॉन्ग्रेचुलेशंस मैम, welcome ये कहने वाले आपके घर के लड्डू गोपाल होंगे गया के, ठीक है। <laughs> तो इसीलिए अपने को यही सोचना चाहिए। अगं माझी जान ग शिवानी आणि तिचं मूल बाळ बघा, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम, खूप सुंदर खूप सुंदर, श्री राम जय राम जय।
अरे वाह! <laughs> <chuckles>
अब आप कैमरा जूम इन अगर ये लोग कर दे तो हमारी आंखों में आंसू देख सकते हैं। श्री राम, वाह बहुत बढ़िया, बस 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 बेटा, बहुत वाह, श्री राम, अरे वाह, श्री राम जय राम जय जय, क्या आंखें देख लो बच्चे की, श्री राम जय राम जय जय, बहुत बढ़िया, हम बहुत खुश हैं शिवानी, श्री राम।
वाह! ओहो!
बस बच्चे को अच्छे संस्कार देखो, देखो अभी भी चुपचाप शांत बैठा है, मम्मा को परेशान नहीं कर रहा अभी फिलहाल तो नहीं कर रहा, बाद में क्या करेगा। श्री राम है, वाह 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 वाह, कृषिव ना, कृषिव ना, हाँ बहुत बढ़िया।
संध्या प्रार्थना भी करते हैं सर वो। <chuckles>
चलो कार्यक्रम आगे बढ़ाएं तो अभी हम रोने बैठ जाएंगे।
<chuckles>
श्री राम।
वाह! चलिए आ, आ, अगला प्रश्न है सर, सौ स्वप्नजा गजानन जोशी, सातवां महीना, परभणी, महाराष्ट्र। आ, वीडियो फॉर्म में है सर ये प्रश्न।
नमस्कार, माझे नाव सौ स्वप्नजा गजानन जोशी. माझा प्रेग्नन्सीचा सध्या सातवा महिना सुरू आहे. मी परभणी महाराष्ट्र इथून बोलत आहे. माझा प्रश्न विपिन जोशी सरांना असा आहे की माझे बाळ प्रगल्भ व कुशाग्र बुद्धिमत्तेचे व्हावे यासाठी मी विशेष काय प्रयत्न केले पाहिजेत? यावर कृपया सरांनी मला मार्गदर्शन करावे. धन्यवाद.
स्वप्नजा, आता तर तुझी आणि माझी नाव राशी तर नाही, पण आडनाव राशी तर एकच आहे. <laughs> स्वप्नजा, ते तुला मी पहिली म्हणजे आता माझी मराठी तुमची पुणेकरी जितकी किंवा तुम्ही कुठून ना मला माहित नाही, परभणी तितकी तर छान नाही, पण मी प्रयत्न करतो तरी सांगायचं.
परभणी.
प्रग बाळ प्रगल्भ व्हायला पाहिजे आणि मेधावान असलं पाहिजे, त्यासाठी आपल्याला भगवान दत्तात्रय आणि भगवान गणपती यांची आराधना केली पाहिजे. आईनी अथर्वशीर्षाचं पाठ केलं तर सर्व सर्वोत्तम. त्याच्यामध्ये मी पूर्वी पण सांगून चुकलोय की अथर्वशीर्षामध्ये जे सगळ्यात प्रारंभमध्ये येतं ओम भद्रम कर्णेभिः शृणुयाम देवाः, तिथं ओम शांती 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 प्रथम पृष्ठ असतो, ते नाही वाचायचं. त्यानंतरचं ओम नमस्त गणपते त्वमेव प्रत्यक्षम तत्वमसी तिथं आपल्याला वाचायचं आहे. ते अथर्वशीर्षाचा पाठ केलं सर्वोत्तम. भगवान महागणपतीला चतुर्थीच्या दिवशी आपण दुर्वा एकवीस दुर्वा चढवले पाहिजे. दुसरं तर पहिलं अथर्वशीर्ष, दुसरं चतुर्थीच्या दिवशी एकवीस दुर्वा चढवायचे आपल्याला महागणपतीला. मग त्यानंतर आपल्याला भगवान दत्तात्रेयाचा दिगंबरा दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा हे मंत्राचा जाप केलं पाहिजे. दिगंबरा दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा मंत्राचा जाप केलं. आता इथे एक छाया माने बसलेली आहे, तर ही छाया मानेचा जो गर्भ गर्भस्थ शिशु आहे ना, तो शिशु शास्त्रीय मर्यादा आहे, आपण सांगितलं नाही पाहिजे की तो मुलगा आहे की मुलगी आहे, माहीतही असलं तरी नाही सांगायला पाहिजे, शास्त्रीय मर्यादा अशी म्हणते. तर त्या दृष्टीने तर छायाचा जो मूल आहे ना तो खूप प्रगल्भ आहे, त्याची त्याची दिव्य कीर्ती असणार, तर ती म्हणजे ते समजून येतं. तर दत्तात्रयाचे, भगवान दत्तात्रयाची आपल्याला उपासना केली पाहिजे जास्तशी जास्त. दिगंबरा दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा. तू आता कोणत्या महिन्यात आहे?
यह है सातव्या महिन्यात.
सातव्या महिन्यात आहे ना, राह उरलेले दोन तीन महिने आहे ना, खूप प्रचंड जप कर, नामस्मरण कर, दिगंबरा दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा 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 श्रीपाद. टाइम जिथे, आणि असं काही गरजेचं नाहीये की टीव्ही बघून राहिली तर नाही करायचं, सगळं मी अस्वीकार करतो. टीव्ही बघून राहिली बघ, पण त्याच्यामध्ये हिंसा आणि सगळं नाही बघायचं. पण जितकं तू करेल ना तितकं हळूहळू तुला जास्तशी जास्त तुला समजून येत जाईल की ते आता तुझ्या गर्भावरती असर करून राहिलंय. तर भगवान महागणपतीचा आपल्याला अथर्वशीर्षचा पाठ केला पाहिजे. चांद आपल्याला दुर्वा चतुर्थीच्या दिवशी अजून दिगंबरा दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा याचा जप केलं पाहिजे. तुमचे पतिदेवांनी कधी केलं, आता तुम्ही जोशी आहात म्हणजे ब्राह्मण आहात, तर पतिदेव मला माहित नाही जानवई आहे का, <laughs> आजकाल तेही एक विषयच आहे. <laughs> श्रीराम जय राम जय जय. तर जर कधी पतिदेवांनी जानवं घालून ठेवलं असेल तर गायत्री केली पाहिजे त्यांनी. जास्त अठ्ठावीसदा, फक्त अठ्ठावीस करून घ्या, एकशे आठ नका करू. पतिदेवांना म्हणा आंघोळ झाली सगळ्यात पहिले गायत्री करायची, आणि गायत्री करायची तर जानवं असलं पाहिजे. हा, तितकं करा, पुष्कळ आहे. याच्याशी जास्त होऊन जाईल तर मग नोबेलच मिळून जाईल मुलाला तुमचे. पुढे चला, पुढे चला.
थैंक यू सर. अ, अगला प्रश्न है सर.
जिन बच्चों को, जिन माताओं को लगता है कि उनका बच्चा जो है वो मेधावान होना चाहिए और प्रगल्भ होना चाहिए। मेधावान का मतलब इंटेलिजेंट होता है और प्रगल्भ का मतलब जिसको अपन लोग कह सकते हैं, what is the better word for प्रगल्भ is very sincere, very you know सोच विचार करके एक you know intelligentsia among the one who are having the cerebral qualities. So if among you, अगर आप में से कोई ये चाहता है तो उसका शास्त्रीय विधान ये कहता है, जो अब हम आपसे कहेंगे तो आपको लगेगा अपनी प्रशंसा कर रहे हैं, हमारी आई ने यही <laughs> किया, किया था, श्री राम जय राम जय जय। तो भगवान गणपति का चतुर्थी जिस दिन आती है उस दिन 21 दुर्वा, वो जो घास की वो तीन तीन की रहती है ना, वो गणपति को चढ़ाना चाहिए। और इसके अलावा अथर्वशीर्ष का अगर माँ पाठ करे दिन में एक बार, लेकिन वो ओम भद्रम करने भी से जो पहला पृष्ठ था इतना सा वो हटा के, तो 21 दुर्वा चढ़ाना है अपने को चतुर्थी के दिन, और ये अथर्वशीर्ष का पाठ। दूसरा दिगंबरा दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा का जप करते रहना चाहिए। ये जितना करते हैं उतना बच्चा शांत होने की तरफ जाता है, वो उतना धीर गंभीर वृत्ति का बनता है। हमने किया था क्या, हम यानी हमारे पत्नी ने उसमें नहीं, क्यों? क्योंकि हम चाहते ही नहीं थे वो <laughs> धीर गंभीर, हमें पता नहीं क्यों, हमें हमारी हमेशा से इच्छा थी कि हमारा बच्चा हमारे घर पे ये सर जितने बैठे हुए हैं अभी ये कैमरे के उस तरफ उसमें से गए हुए लोग हैं, तो वो भयानक बंड है, म्हणजे तो अति है, म्हणजे तो बंड बंडपणेची, तो वो तो इसलिए हम चाहते थे कि हमारा जो पहली हमारी पुत्री थी उसके समय हमने दूसरी कोई विचार रखे थे और उसी दृष्टि से गर्भ संस्कार भी हम उस समय एक्सपेरिमेंट के दौर में थे, और दूसरा जो बेटा था हमने उस समय चाहा दूसरी चीज सोची थी कि ऐसा बच्चा होना चाहिए, तो वो दोनों ही इसमें सफल हुए।
धन्यवाद सर। अ, अगला प्रश्न है सर, उन्नत
अभी मेरा बेटा मेरे को परसों के दिन कह रहा था, हमने उसको पास में लिया तो हमें बोल रहा था कि पापा, मतलब मराठी में बोल रहा था कि बाबा आजी म्हणते कितींदा आजी म्हणून चुकली तुम्हाला की दाढी काढा आता, काय बाबाजी सारखं फिरतो। <laughs> तो हमारा बेटा हमको बोल रहा था कि पापा दादी बोलती है कितनी बार कि दाढ़ी हटाओ ये, क्योंकि उसको चुभती है। तो बोलते हैं कि वो आजी की, यानी दादी कितनी बार आपको बोल चुकी है कि दाढ़ी निकालो, क्या बाबा जी जैसा घूम रहा है। तो आजी हम, हमारी माँ हमको ऐसा बोलती है हर दूसरे तीसरे दिन कि तुम दाढ़ी निकाल लो। तो वो, वो उसको उसने सही समय पे यूज कर लिया, मतलब ऐसा हम बता रहे हैं आपको।
क्या मालूम क्यों सर, जैसे नाम आता है ना, एक अपने आप एक चेहरे पे एक मुस्कान आ जाती है।
आप इनसे पूछ लीजिए वो, वो श्री तो श्री कृष्ण जैसा बच्चा चाहिए या दत्तात्रेय जैसा?
<laughs>
देखिए भगवान सब एक हैं, लेकिन हमारा, हमारा नाम विपिन जोशी है, तो क्या इसका अर्थ ये हो गया कि हमारी आंखों का नाम विपिन जोशी है, नाक का नाम विपिन जोशी है? नाक को अलग चीज का कॉन्शियस लेवल दिया गया, सूंघने का कॉन्शियस लेवल उसका ज्यादा है, आंखों का देखने का कॉन्शियस लेवल उसको वो दिया गया। तो वैसे ही भगवान दत्तात्रेय या भगवान श्री कृष्ण सब एक ही रहते हैं, लेकिन श्री कृष्ण समाज में कोई दूसरी चीज के लिए अवतरित हुए और भगवान दत्तात्रेय दूसरी चीज के लिए अवतरित हुए। आगे बढ़ते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। अगला प्रश्न है सर उन्नति जोशी जी का, सातवां महीना है और ये पुणे महाराष्ट्र से है। आ, इनका प्रश्न भी वीडियो फॉर्म में है।
हेलो सर, नमस्ते। अ, मेरा नाम उन्नति जोशी है और मेरा सेवन्थ मंथ ऑफ प्रेगनेंसी चल रहा है। एंड मैं बेसिकली उज्जैन मध्य प्रदेश से हूँ, but presently living at Pune Maharashtra. And sir now about my question. My first question is, कि जब कान और नाक का छेदन होता है तो उस समय इतनी पीड़ा और दर्द होता है, लेकिन फिर भी एक बालिका वो उस दर्द को सहन करने के लिए तैयार हो जाती है, तो ऐसा क्यों? और दूसरा क्वेश्चन है कि कोई भी माता जो प्रसूति वेदना को सहन क्यों करती है, उसको सहन करने के लिए तैयार क्यों हो जाती है, जबकि उससे पता होता है कि ये बहुत दर्दनीय है, बावजूद उसके उस पीड़ा को सहने के लिए क्यों तैयार हो जाती है? और एक और क्वेश्चन है सर मेरा कि हमारे देश में जिस तरह से विज्ञान के संस्थान हैं, उसी तरह से आध्यात्मिक संस्थान क्यों नहीं है? Thank you sir.
उन्नति जी आप बैठी हैं तो नमस्कार। सबसे पहले पहला आपका प्रश्न ये था कि क्यों महिलाएं तैयार हो जाती हैं गर्भ ये प्रसव पीड़ा सहने के लिए, जबकि उनको पता रहता है कि उन्हें कष्ट होगा इस प्रक्रिया में। इस प्रश्न के दो उत्तर हैं। एक उत्तर जो हम अपनी समझ से दे रहे हैं, एक उत्तर ये है कि भगवान ने जिस चीज़ का धर्म जो तय किया है वो चीज़ उसके लिए मना नहीं करती। आप देखिए, मान लीजिए नाक को भगवान ने क्या धर्म दिया है? सूंघना, सूंघना।
सूंघना।
जन्म से लेकर आज तक आपकी नाक ने मना किया नहीं सूंघूंगी? नितांत घनघोर बदबूदार जगह आ गई बीच में कहीं जाते हुए, तो आपने पांच दस पंद्रह सेकंड के लिए सांस रोकी, फिर नाक ने कहा मुझे मेरा धर्म पूरा करना है, मैं सांस तो लूंगी।
जी।
अब जिस समय नाक सांस ले रही थी उस समय क्या आपके शरीर को बहुत अच्छा लग रहा था क्या बदबूदार जगह पे? नहीं, पर आपने ली। तो इसलिए याद रखिए, भगवान ने धर्म जैसे हर एक को दिया है, वैसे ही नव सृष्टि के सृजन का धर्म ये सिर्फ कहते हैं ना, मृत्यु के हजार तरीके हैं, जन्म का सिर्फ एक ही तरीका है। सोचिए, मृत्यु तो हजार तरीके से आती है ना, जन्म एक तरीके के अलावा कहाँ होता है, उसी तरीके से होता है। और ये महा महा सौभाग्य ये सिर्फ सिर्फ और सिर्फ आपको भगवान ने दिया हुआ है। तो पहला कि धर्म है इसीलिए सहन किया जाता है, और दूसरा जो चीज मुझे अच्छी लगेगी वो करूंगा मैंने, तब मैं धर्म का पालन करूंगा, ऐसा नहीं होता है। धर्म के पालन में अगर खुशी मिल जाए तो, चाहे उसमें कष्ट भी हो तो। जब आपका बच्चा होगा तो आपको रात को दो बार तो कम से कम उसको दुग्धपान कराना पड़ेगा। अब रात की नींद खोना किसे पसंद है? पसंद नहीं है ना?
जी जी।
तो क्या आपको लगता है कि आप जब रात को बच्चा रोएगा कि मुझे भूख लग रही है, एक तरीके से बोलने के लिए उसका तरीका वही है, तो आप उसको दूध नहीं पिलाएंगे, चाहे कष्ट हो फिर भी आनंद की। अच्छा, आप उठी रात को दो बजे, वो रो रहा था तो बच्चा हो गया मान लीजिए अभी आपका पंद्रह दिन का है, और उसको आपने दूध पिलाया, उसने दूध ऐसा बहुत पिया आपका दूध, और उसके बाद शांत होकर फिर से सो गया। अब उसके चेहरे को देखिएगा, अब आपको उसके ऊपर इरिटेशन हो रहा था कि उठाया, या खुशी हो रही है, उसका पेट भर गया, देखो सो गया फिर से।
वाह।
है ना? तो इसीलिए कष्ट सहकर भी अगर उसमें आनंद आए तो फिर ऐसा धर्म करने के लिए जो प्रवृत्त रहती है वो माँ है। सौ बार लात खाता है बच्चा, जब स्तन से दुग्धपान करता है तब उसी स्तन पे लात मारता है, पर फिर भी उसमें आनंद की महसूस प्रतीति करने वाली माँ है। इस धरती पर हम रो, रोज पैर रख के इसको रौंदते हुए निकल रहे हैं। ये सारा वजन जो है बिल्डिंगों का और सब उस धरती पे, हम उस पे जूते से रौंदते हुए निकलते हैं, लेकिन फिर भी आपको घर पे जो भोजन मिल रहा है वो उत्पन्न करने वाली वही धरती माँ है। उस नदी में हम असंख्यों कचरा डालते हैं, लेकिन उसी नदी ने आपको जल दिया। सोचा कभी कि नदी नदी का पानी कब पीती है? पेड़ ने आज तक पेड़ का फल खाया नहीं, क्योंकि उसका धर्म है। तो इसीलिए अगर धर्म के पालन में आनंद आने लग जाता है, इसीलिए माँ को वो आनंद है कि मैं, आपको ऐसा लगता है तो आप खुद सोचिए कि आपको जब पहली बार वो शिशु आपके पास रखा जाएगा, है ना, नर्स ला के रखेगी, और जब आप उसकी तरफ देखेंगे तो वो प्रतीति कैसी रहती है। उस समय कोई याद नहीं रहता, सच कह रहे हैं हम, कोई याद नहीं रहता कि क्या कष्ट सहे थे उसे। तो ऐसा हमें लगता है, ये हमारे, हमारा मानना है। अब आपने दूसरा प्रश्न ये पूछा कि जैसे का स्तर
विज्ञान संस्थान की तरह आध्यात्मिक संस्थान भी होना।
विज्ञान संस्थान की तरह आध्यात्मिक संस्थान क्यों नहीं है? इसीलिए नहीं है क्योंकि आपकी जैसी माँ जब तक भारत में अवेलेबल है तब तक क्या जरूरत है। जो माँ ऐसा प्रश्न पूछती है वो माँ स्वयं आध्यात्मिक संस्थान नहीं है क्या? चलती फिरती जीती जागती यूनिवर्सिटी। जिस दिन आपकी जैसी माँ भारत से चली गई उस दिन देखेंगे, हम निकालेंगे ऐसा कैसा। श्री राम जय राम जय जय राम। क्या नाम है? उन्नति। अच्छा उन्नति बेटी है, खुश हो गई।
उन्नति जोशी।
हाँ उन्नति, आज आज दो रोटी ज्यादा खाएगी उन्नति, हंड्रेड परसेंट है।
<laughs>
तो उन्नति बहुत अच्छा बेटा, प्रश्न बहुत सुंदर था। ऐसा प्रश्न वही पूछ सकती है जिसके अंदर शिशु भी, जब, जब आपके घर पे शिशु रहेगा तो वो आध्यात्मिक संस्थान में वैसे एडमिशन लिया हुआ शिशु रहेगा। ठीक है,
अगला प्रश्न सर, अ, धन्यवाद उन्नति जी। अगला प्रश्न है रीता यादव जी का और इनका सातवां महीना चल रहा है सर, ये रायसेन भोपाल से है, मध्य प्रदेश। इनका प्रश्न है कि सर जैसा कि आप बताते हैं <laughs> कि आपकी बेटी ने छठवें महीने में चलना शुरू कर दिया था, मैं भी वही चाहती हूँ कि मेरा बेबी भी छठवें महीने में बोलना और चलना सीख जाए, उसके लिए मुझे क्या करना होगा?
हम्म, चलो डांस करना नीलम है। अरे काय कुछ नहीं करना होगा। क्यों ये कंपटीशन? वो थ्री इडियट्स फिल्म देखो भाई तुम लोग तीन तीन बार, मतलब क्या ये कोई कंपटीशन <laughs> थोड़ी है?
<laughs>
कल को कोई मुझे कहेगा कि आपका छह छठे महीने में मेरे को पांचवें महीने में चलाने के लिए कुछ और कर सकती हूँ क्या? ऐसा मत सोचो। भगवान की नैसर्गिक प्रकृति है, नैसर्गिक रीति से ही चीजें होना चाहिए। अभी हमने, अभी हम, अभी गजानन महाराजांचा उत्सव होता ना ज्या दिवशी, उसके एक दिन पहले, मतलब ये कितने चार दिन पहले की बात होगी, तीन चार दिन पहले की, है ना, बारह या तेरह तारीख की।
हो जी जी, अ, मेरे ख्याल से बारह या तेरह तारीख के आसपास।
हम लोकसभा स्पीकर जो थी ताई सुमित्रा महाजन जी, उनके साथ बैठे हुए थे। ताई हमें बता रही थी कि वो उनके पास में एक एंटरप्रेन्योर आया कोई, जब वो स्पीकर थी तब, मतलब एक व्यवसायी आए, तो उन्होंने बताया कि उन्होंने एक ऐसी चीज़ निकाली है कि जिसमें गायचं आता गाय का सिर्फ बछड़ा होगा, मतलब वो बैल वाला रहता है वो नहीं होगा।
अच्छा।
मतलब इसको अगर मैं आपके मनुष्यों में कहूं तो सिर्फ माँ बच्ची को जन्म दिया जाएगा, क्योंकि उससे दूध निकलता है ना,
जी।
बैल से दूध कैसे निकलना।
हो।
तो उसने बड़े इससे हमको बताया कि मैंने ऐसी मतलब ऐसी टेक्निक पे हम काम कर रहे हैं, अब इंजेक्शन लगाकर गाय को आपको पता है दूध निकाला जाता है, है ना, ये सब चीजें हो रही है।
हो। जी जी।
पर नैसर्गिक दृष्टि ये भगवान की दृष्टि है, उसको अपने को छेड़छाड़ नहीं करना चाहिए। नहीं तो जोशीमठ जैसे, केदारनाथ जैसी त्रासदियां भगवान की तरफ से संकेत है कि नैसर्गिक जैसा मैंने बनाया है वैसा रहना चाहिए। आप देखिए भगवान ने अपने को जिस तरीके से बनाया है उसको ध्यान से देखिए। देखने के लिए आंखें, सूंघने के लिए, प्रजनन के लिए अंग, सब अंग दिए है ना। तुम फिट रहो इसके लिए भगवान ने जिम बना के दिया क्या? नहीं, क्योंकि भगवान बोलते थे जरूरत ही नहीं, पैर दे दिया।
जी।
तो हमें ऐसा लगता है, हम संकेत करेंगे कि ऐसा भावना मन में नहीं लाना चाहिए कि छह महीने में चलने लग जाए इसके लिए क्या करूं। हमें भगवान से ये प्रार्थना करना चाहिए कि भगवान आपका दिया हुआ प्रसाद होगा जो भी होगा, और आप हमेशा अच्छा ही करेंगे, फिर बची हुई चीज भगवान पे छोड़ो। आए कि नहीं?
बहुत सही सर।
आई को, माँ को, अगर आप बच्चा, आपका बच्चा हो जाएगा और आपके बच्चे ने एक दिन स्कूल जाते हुए आपको कहा कि मम्मा आज मेरा बर्थडे है, आज कुछ अच्छा बनाना, तो उस दिन आप जानबूझ के जो है करेले की सब्जी और रोटी तो खिलाएंगे नहीं उसको शाम को। <laughs> तो वैसे ही भगवान है, हमने बस इतना बोल दिया कि भगवान आपका प्रसाद होगा जैसा होगा, हम आप प्रसाद मान के ले लेंगे, बाकी आप जानो, हमारी हमारी लाज आपके हाथ में है, है कि नहीं?
जी।
<laughs> Let's put the ball in the court of the almighty.
अरे
भगवान की कोर्ट में बॉल डाल देना चाहिए। श्री राम जय राम।
अ, धन्यवाद सर। अगला प्रश्न आराधना पांडे जी का है।
हाँ जी,
इनका आठवां महीना चल रहा है और सर ये जम्मू से है।
ठीक है।
इनका कहना है सर, हमें शिशु की जन्म कुंडली क्यों बनानी चाहिए?
शिशु की जन्म कुंडली इसलिए बनानी चाहिए, जैसे भगवान श्री कृष्ण का जन्म ये निषेध काल में हुआ था, वो समय जो था निषेध था। चलिए दूसरा विषय हो जाएगा अदरवाइज। लेकिन शिशु की जन्म कुंडली इसलिए बनानी चाहिए क्योंकि हम पहले भी कई बार ये बात बोल चुके हैं कि शिशु को मान लीजिए आपकी जन्म कुंडली में आया है कि पेट संबंधित विकार आठवें वर्ष में रहेंगे, तो अगर माता पिता को ये जन्म पत्रिका बनाते समय पता पड़ जाता है, मान लीजिए पंद्रहवें दिन आप जनरली करते हैं, तो पता अगर पता हो जाए, ज्योतिष आपको लिख के देते हैं कि पेट के विकार रहेंगे या चर्म का विकार रहेगा, तो क्या आप इस चीज से असहमत हैं कि फिर उस बच्चे का अब से लेकर आठवें वर्ष तक का जब हम सोच उसको लिखा हुआ आया है तो हम उसके पेट संबंधित ज्यादा ध्यान रखते हैं, पानी अशुद्ध न पिलाया जाए, जबरदस्ती के समोसे कचौड़ी न खिलाए जाए, है ना, ऐसी कोई चीज जो पेट को तकलीफ दे।
जी। जी। जी।
वैसे ही अगर किसी को चर्म विकार का लिखा हुआ है कि चर्म विकार इतने से इतने साल तक रहने की संभावना है, तो अगर आप अभी से उसके लिए प्रयत्न करते हैं तो उसकी वो इंटेंसिटी कम हो जाती है।
एक सबसे सरल कारण अगर मैं बता सकूं तो ये है, है ना।
जी। जी।
दूसरा क्या होता है कि ग्रह नक्षत्रों के आधार पर कुछ योग ऐसे होते हैं जिस योग की तुरंत अपने को पूजा करानी चाहिए। हम आपको हजार बार बता चुके हैं कि हमारे घर पे आ, बेटी के समय, बेटे के समय अब ध्यान नहीं आ रहा, लेकिन गंडमूल योग आया था तो हमने उसकी पूजा कराई थी। तो घर पे तीन घंटे की पूजा रहती है, वो या तो शिव जी के मंदिर में हो सकती है या घर में हो सकती है, तो हमने अपने घर पे कराई थी वो पूजा। तो उसीलिए कराना चाहिए क्योंकि अगर वो न कराई जाए तो छह महीने के अंदर माता या पिता को प्राण यानी कि कुछ घात का आशंका रहती है। घात मतलब एक्सीडेंट या ऐसा कुछ। तो अब ऐसी चीजें कैसे पता पड़ेगी? फिर दूसरा क्या होता है, तो हमने आपको जैसे एक चीज बताई कि पता पड़ जाता है कि बच्चे को आगे जाकर अगर ऐसा कुछ है तो हम उस तरह से ध्यान रख पाते हैं। फिर थोड़ी हमारी क्यूरोसिटी भी रहती है, नाही का, मूल जन्माला आलं नाही की त्याचं लग्न कसं होणार, त्याची हाँ वो भी आपको आश्चर्य होगा। आ, बच्चा जन्म में आया नहीं कि माताओं को ये भी रहता है कि इसकी आगे जाकर इसकी पारिवारिक स्थिति कैसी रहेगी, तो वो भी माँ बिल्कुल ध्यान से पढ़ती है कि आने वाली इसकी जो पत्नी होगी, बहू होगी, बहुत समझदार होगी, शांत होगी, तो माँ अभी से खुश हो जाती है, चलो मेरा बुढ़ापा अच्छा निकलेगा। तो इसीलिए वो सब चीजें भी रहती है। और ऐसा नहीं है कि वो आपको ही रहता है। जब राम जी छोटे थे तो रामायण में उल्लेख है कि हम जब गीत गाते हैं उसके अंदर भी आता है वो चीज़ कि मग पुरता वर्षल देव कृपे सावरुन, कि भगवान रामचंद्र भी छोटे हैं, मेरे उनकी गोद में नहा रहे हैं अभी इतने छोटे, और वो बोलती है कि जब ये बड़ा हो जाएगा ना तो इसको अच्छी लड़की देख के शादी कर दूंगी।
शादी कर देंगे। <laughs>
तो इसीलिए जन्म पत्रिका बनानी चाहिए ही, वो अपनी परंपरा भी है। पुणे
वाह, धन्यवाद सर। आ,
जन्म की राशि पता पड़ती है आगे।
जी जी। आ, आज के सेशन का आखिरी प्रश्न सर, ये कृति राठौर जी का है। इनका सातवां महीना चल रहा है, लखनऊ उत्तर प्रदेश से है। इनका कहना है सर, हमारे शास्त्रों में किसी भी कर्मकांड में सर्वप्रथम भगवान गणपति जी का पूजन किया जाता है, लेकिन कभी-कभी मुझे यह सोचकर मेरे ऑफिस के दूसरे धर्म के लोग चिढ़ाते हैं कि तुम्हारे यहाँ भगवानों में भी कंपटीशन है, कोई फर्स्ट तो कोई सेकंड, और मुझे इसका उत्तर देना समझ में नहीं आता उनको, तो कृपया मेरा मार्गदर्शन करें।
अरे हाँ, अच्छा, <laughs> कहाँ से है
ये लखनऊ से है सर, कृति राठौर।
कृति जी? हम लखनऊ आ ही रहे हैं, वैसे होगा तो आपसे मिलेंगे, आपके मुख्यमंत्री जी के साथ बैठक हो सकता है हो जाए उस समय। पर अभी फिलहाल आपके प्रश्न के ऊपर कि आपके ऑफिस के कुछ विधर्मी या दूसरे धर्म के लोग आपको चिढ़ाते हैं, आपने लिखा कि आपके यहाँ ऐसे कैसा धर्म है कि जिसमें पहले नंबर पे गणपति की पूजा करो, दूसरे नंबर पे ऐसे भगवानों में भी भेद कहाँ से हो गया ऐसा, भगवान तो परम सत्य है ऐसा। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो मुझे ऐसा लगता है कि अंग्रेजी में कहावत है कि इग्नोरेंस is a bliss, मूर्खता अपने आप में एक वरदान है। ठीक है, तो अपने ऑफिस वालों को जाके बोलिए कि महंगी चीज पहले तो हिंदू धर्म को समझ लें। हिंदू धर्म महंगी चीज जो होती है ना वो कम होती है इस संसार में।
और आईआईटी में सिलेक्शन चाहिए हो तो बहुत सब पढ़ाई करनी पड़ती है बहुत समय तक, तब जाके एग्जाम क्रैक होती है, है ना।
जी। जी सर।
तो साधारण बच्चों के बस का बिना पढ़े लिखे आईआईटी क्रैक करना जैसे संभव नहीं है, वैसे ही परधर्मियों का सिर्फ ऊपर ऊपर की कोई चीज सुन, सन, सुनी सुनाई पे हिंदू धर्म के ऊपर कटाक्ष करना ही वैसा ही है। भगवान महागणपति को पहला पूजन का अधिकार जिस चीज के दिया है वो हमारे श-, वो बहुत सोच समझ के हुआ है, क्योंकि गणपति जी आप जानते हैं कि हमने प्रथम पूजक क्यों माने, आपको कहानी पता है कि भगवान महागणपति और कार्तिकेय ये दोनों भाई थे, शिव और पार्वती के पुत्र थे। तो इनके ऊपर आपको वो सारी बातें पता है, हम इसमें अधिक क्या जोड़ेंगे कि पहले जो पूरे है ना पृथ्वी का पूरी परिक्रमा करके आएगा ऐसा, तो कार्तिकेय चले गए अपने वाहन के ऊपर मोर पे, और भगवान महागणपति ने शिव पार्वती जी को पास में बिठाया अपने माता पिता को कैलाश पर्वत पे चट्टान पे, और तुरंत जो है अपने चूहे के ऊपर सात परिक्रमा कर ली उनकी।
पृथ्वी की परिक्रमा करके आएगा।
वो बोले कि माता पिता ये स्वतः जो है वो सब कुछ है, है ना, यही ब्रह्मांड है बच्चों के लिए।
जी।
तो मैंने ब्रह्मांड की एक तरीके से सात परिक्रमा कर ली, पूरे पृथ्वी के साथ परिक्रमा हो गई जब माता पिता की कर ली तो। तो भगवान महागणपति को प्रथम पूजन का माता पिता ने आशीर्वाद दिया कि तुम उनसे खुश होकर।
जी।
तो ये हमारे शास्त्रकारों ने पहला पूजन इसीलिए दिया बेटा, उनको बोलना जाकर, क्योंकि माता पिता को इतना सर्वोच्च सम्मान देने वाले को हमारे यहाँ पहला पूजा जाता है, गणपति को नहीं। आप समझे बात को कि क्यों पहले नंबर पे? क्योंकि हमारे शास्त्रकारों को हजारों हजार वर्ष तक ये एक सत्य लोगों के सामने रखना था कि हम तो उल्टा, हमसे ज्यादा मानवीय धर्म कोई नहीं। हमने जिसने माता पिता को सर्वोच्च माना, जिन जिन माता पिता की सेवा की नहीं उन फिर तीर्थ गए ना गए, फिर वो क्या तीर्थ जाए ना जाए कोई उन फर्क पड़ता है।
जी।
तो भगवान महागणपति ने ये उदाहरण प्रस्तुत किया, इसीलिए पहली पूजा दी गई उनको। ये कोई नंबर वन नंबर टू ऐसा नहीं किया गया, पर उनको जब पूजेंगे, जब जब भारतीय हिंदू संस्कृति में हम गणपति को पहले पूजेंगे, सत्यनारायण की कथा हो पहले गणपति को पूजना है, लग्न हो पहले गणपति को, यज्ञोपवीत हो पहले गणपति को पूजना है। तो जब जब करेंगे तब तब इस सनातन धर्मियों को ये चीज याद आएगी कि माता पिता को सर्वोच्च रख के जिसने सात परिक्रमा कर दी उनका पूजन कर रहे हैं, है ना।
वाह।
तो इसीलिए अपने जो भी होंगे उनको जाके समझाना चाहिए कि हमारे यहाँ ऐसा है। और भी अगर वो कुछ प्रश्न पूछते हैं तो हमको जरूर पूछना। <laughs> श्री राम जय राम, श्री राम।
<laughs> तो चलिए सर, समय का ध्यान रखते हुए हम आज के प्रश्नोत्तर सेशन को विराम की ओर ले जाना चाहेंगे। मुझे उम्मीद है आप सभी को अपने सवालों के जवाब जिस प्रकार प्रोफेसर विपिन जोशी सर ने दिए हैं, ये आपके लिए ऑफ कोर्स मददगार सिद्ध होंगे।
तो आपके भेजे गए तमाम सवालों का ये सफर आज यहीं पे विराम पे ले जाएंगे। तो यदि आपके और भी प्रोफेसर विपिन जोशी सर से कोई सवाल होंगे तो आप हमारे ऑफिशियल व्हाट्सएप, अ, ग्रुप पर या फिर ईमेल पर भेज सकते हैं। और साथ ही गर्भावस्था एवं गर्भ संस्कार को लेकर कई रोचक जानकारियों के लिए आप कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार को फेसबुक, इंस्टाग्राम और हमारे बाकी जो सोशल मीडिया के अकाउंट्स हैं उन पे जरूर फॉलो कीजिए।
धन्यवाद।
तो चलिए आज का सेशन यही समाप्त करते हैं। धन्यवाद सर आपका भी। अगले किसी सेशन में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।
श्री राम।
अगर आप इस वीडियो में अभी तक बनी हुई हैं तो कॉन्ग्रेचुलेशंस। अपने शिशु को गर्भ से ही संस्कारित करने के अपने एफर्ट्स को और बूस्ट कीजिए। यह वीडियो और इसके जैसे कई प्रेगनेंसी और गर्भ संस्कार से related audios, videos, live sessions, activities आपको कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार ऐप पर मिलेंगे, जिन्हें फॉलो करके आप भी एक शांत, बुद्धिमान और संस्कारित शिशु को जन्म दे सकती हैं। ऐप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।
डाउनलोड करें कृष्णा कमिंग गर्भ संस्कार ऐप और जरूर अटेंड करें प्रोफेसर विपिन जोशी सर की डेमो क्लास।